नमस्ते, मेरा नाम है प्रतीक्षा और आप देख रहे हैं Lallantop. नए हफ्ते में एक बार फिर शुरू हो चुका है हमारा प्रोग्राम Social List. वैसे तो ये शो आशीष भैया उर्फ छोटे खली भैया लाते हैं, लेकिन आज वो नहीं आ पाए हैं। इस शो का इतिहास रहा है कि छोटे खली भैया जो चीज़ पूरे कॉन्फिडेंस से कहते हैं वो कभी नहीं हो पाती। ये इस शो नहीं, उनकी लाइफ का भी इतिहास रहा है। खैर, उन्होंने शुक्रवार को कहा था कि सोमवार को आएंगे, लॉल हो गया। उन्हें छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। शो में बताते हैं आज सोशल मीडिया की किन ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में करेंगे बात। Tejashwi Yadav की छह साल पुरानी फोटो अब क्यों हो रही है वायरल? मल्लिका शेरावत का ग्यारह साल पुराना पोस्ट अब क्यों हो रहा है वायरल? हैशटैग boycott tanishq वाला हफ्तों पुराना ट्रेंड अब क्यों हो रहा है viral? Pick of the day में दिखाएंगे रास्ता पार करते हुए हाथी का वीडियो अब क्यों हो रहा है वायरल? कायदे से मैंने जितनी बार अब क्यों हो रहा है वायरल कहा है, इस शो का नाम ही अब क्यों लिस्ट रख देना चाहिए। Bad joke. नाम वाम बदलेंगे, लेकिन उससे पहले सोशल मीडिया के आज के दिन के मुख्य समाचार जान लेते हैं। आज चला एक trend, justice for Aishwarya. Delhi की लेडी श्रीराम कॉलेज की स्टूडेंट ने suicide कर लिया। suicide नोट में लिखा कि परिवार शिक्षा का खर्च नहीं उठा सकता था, वो बोझ नहीं बनना चाहती थी, इसलिए ऐसा किया। ऐश्वर्या अपने राज की ट्वेल्थ क्लास की टॉपर थी। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय से इंस्पायर फेलोशिप मिलनी थी, जो नहीं मिली तो ये सब हुआ। suicide नोट सामने आने के बाद ये सब हिले हुए हैं। हैशटैग जस्टिस फॉर ऐश्वर्या के साथ कई बातें कही गई। कहा गया कि सरकार के पास कंगना पर बर्बाद करने को पैसे हैं, छात्रों को देने को नहीं है। scholarship न देने की सोच पर कई बातें कही गई। कॉलेज पर भी भेदभाव के इल्जाम लगाए गए। कांग्रेस और कांग्रेस के नेता भी इस मुद्दे पर बातें करते दिखे। ट्रेंड होता नजर आया बांग्लादेश। नहीं, इस बार वहां की जीडीपी से जुड़ी कोई खबर नहीं थी। खबर जो थी वो एक फर्जी खबर थी। Madhu Purnima Kishwar ने बांग्लादेश की एक एंटी इंडिया Islamic रैली का वीडियो डाला था और लिखा कि ये कोलकाता में हो रहा है। Kolkata Police ने इसे Fake News बताते हुए मधु के खिलाफ केस दर्ज कर लिया और बांग्लादेश का नाम चल पड़ा। नाम चला चिरंजीवी का। हाँ, वही साउथ के सुपरस्टार। वो कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए हैं, उन्होंने ऐसा ट्वीट करके बताया। फैंस में हल्ला मच गया, सलामती की दुआएं करते पोस्ट आए। लेकिन इन सबके बीच वायरल हुई एक और तस्वीर। दो रोज पुरानी तस्वीर में Telangana के मुख्यमंत्री केसीआर से बिना मास्क लगाए हुए मिलते दिखे थे। वो मास्क नाक की बजाय हाथ में पकड़ रखा था। वो छोड़ो, दूसरे सुपरस्टार नागार्जुन भी बिन मास्क के इन दोनों के साथ टहल रहे थे। अब जनता को सबकी चिंता हो पड़ी है।
बड़े समाचारों के बाद अब चलते हैं, बात करते हैं आज के दिन के बड़े ट्रेंड्स की। Tejashwi Yadav आज जन्मदिन था। बातें तो एग्जिट पोल्स की चल रही हैं, बिहार में लग रहे पोस्टर्स की चल रही हैं, लेकिन सोशल मीडिया सीधी सी बात कर ले तो काहे का सोशल मीडिया। फेसबुक यूजर्स बहुत ही रैंडम चले गए जीवन में और खोज लाए पूरे छह साल और एक महीने पुरानी तस्वीर, जिसमें Tejashwi Yadav Virat कोहली के साथ नजर आ रहे थे। Tejashwi Yadav इस तस्वीर में Virat के शांत बल्ले और उनके जल्द ही वापसी करने की बातें कर रहे थे। कह रहे थे Virat कोहली अंडर 15 के दिनों से उनके साथ खेले हैं। अब इसी पर जनता मजे ले रही है। सब प्रकार की बातें कही जा रही हैं। किसी ने मोदी बाइडन के पुराने रिश्तों को इसी तरह से बताया, किसी ने ऑटोग्राफ मांगा, किसी ने लिखा तेजू भैया के शासन में सेंचुरी बटेगी राशन में। पुरानी तस्वीरों के क्रम में वायरल हुई मशहूर शतरंज खिलाड़ी और साथ में एक्ट्रेस मल्लिका शेरावत की तस्वीरें और ट्वीट। ट्वीट आज का नहीं, बरसों पुराना, 2009 का, जिसमें वो कह रही थी एक फैंसी कार्यक्रम में एक महिला के साथ मस्ती कर रहे हैं जिनके बारे में लोग कहते हैं कि वो अमेरिका की राष्ट्रपति हो सकती हैं, कमला हैरिस। अब कमला प्रेसिडेंट तो नहीं, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट तो हो ही गई। इस बात पर जनता लहा लोट हो गई। साथ ही फेसबुक पर जनता को उनकी एक तस्वीर भी मिल गई। जनता को आश्चर्य इस बात का हो रहा था कि प्रेसिडेंट वाली बात मल्लिका के जहन में कहां से आई। मल्लिका की तुलना क्रिकेट के कथित नास्त्रेदमस जोफ्रा आर्चर से होने लगी। किसी ने कहा आप महिलाओं की जोफ्रा आर्चर निकली। किसी ने नायक के मीम सॉरी मेमे का सहारा लिया और कहा सब जोफ्रा हैं। मिर्जापुर की मीम के जरिए बताया गया कि मुन्ना आर्चर की गद्दी के कंप्यूटर आ गए हैं। एक जने तो और आगे निकल गए, बताया कि मल्लिका का गाना है मैया मैया, उसके बोल हैं तू नील समंदर है, तू नील समंदर है, और नीला रंग डेमोक्रेट्स का रंग है। हुआ ना कोइंसिडेंट। लव जिहाद वाले आरोप झेल कर Tanishq वाले अभी उभरे ही थे कि उनके एकत्वम कैंपेन को एक झटका और लग गया। जनता फिर से ऑफेंड हो पड़ी है। दिवाली के मौके पर नया ऐड डाला था, फिर वही कहानी दोहराई गई। बॉयकॉट की मांग उठी और Tanishq को ऐड वापस लेना पड़ा। ऐड में नजर आ रही थी Neena Gupta, Sayani Guta, Nimrat Kaur और अलाया फर्नीचर वाला। सयानी कह रही थी पटाखों की जगह वो अपनी मां के साथ कुछ समय बिताना पसंद करेंगी। कुल जमा ऐड में बताया जा रहा था कि दिवाली कैसे मना सकते हैं। बीजेपी के national general secretary CT Ravi tweet कर बताते मिले कि कोई हिंदुओं को काहे सलाह दे कि त्योहार कैसे मनाए, कंपनियां सामान बेचे, पटाखे न छोड़ने पर ज्ञान ना दें, वगैरह वगैरह। बाकी की जनता भी Tanishq पर नए पुराने ट्वीट्स लेकर चढ़ पड़ी। अब तो Tanishq वालों को भी बॉयकॉट की आदत पड़ चुकी होगी। जैसे टारगेटेड बॉयकॉट वो झेल रहे हैं, हम उन्हें एक बहुत ही ब्रिलियंट सलाह दे सकते हैं कि Tanishq का नाम बदलकर वो, वो यू कांट रख लें, तो जब हैशटैग बनेगा तो वो बनेगा हैशटैग यू कांट बॉयकॉट। अब बारी है हमारे आखिरी segment pick of the day की। देखिए रोड क्रॉस करते हुए इस हाथी को, देखिए कितनी जिम्मेदारी से ये रास्ता पार कर रहा है और स्पाइडरमैन की दी पुरानी सीख को फॉलो कर रहा है कि बड़ी ताकत के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है।
ये था आज का हमारा शो Social List. अब कल इस शो में आपको कौन दिखेगा ये आपको कल ही आकर देखना पड़ेगा। मैं चलती हूँ, बाय बाय।